Hello friends, welcome back to the channel knowledge bhai ji. कैसे हैं आप सभी लोग? आप सभी का स्वागत है फिर से हमारे चैनल पर। जैसा कि आप सभी को पता है, हम डेली इम्पोर्टेंट एमसीक्यू को कवर करते हैं, साथ ही एक इम्पोर्टेंट सेक्शन को जो आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहती है। तो आज भी हम आपके लिए एक सेक्शन लेकर आए हैं। प्रीवियस video में हमने एक सेक्शन कवर करी थी, इस सेक्शन को भी हम प्रीवियस video के साथ साथ ही कवर करेंगे। प्रीवियस video में जिस सेक्शन को हमने कवर किया था उसको भी एक बार रिपीट करेंगे, उसके बाद आज की जो इम्पोर्टेंट सेक्शन है उसको समझेंगे, क्योंकि आज की जो ये सेक्शन है ये कनेक्टेड है, इसे कनेक्ट करके ही हमें समझना होगा ताकि हम अच्छे से चीज़ों को याद रख सकें और उसके बाद हम अपना एमसीक्यू के क्वेश्चन जो है डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि कौन सा चैप्टर है, किस टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं, उसके बाद बात करेंगे कौन से सेक्शन हम समझेंगे। तो हम चैप्टर 18 को कर रहे हैं। प्रीवियस video में हमने section 225 को कवर किया था और चैप्टर 18 जो बात करता है ट्रायल कोर्ट के समक्ष ट्रायल किस तरीके से चलाया जाएगा, क्या क्या स्टेप हो गए, क्या क्या प्रोसीजर हो गए। तो सबसे पहला हम प्रीवियस video में इस सेक्शन को कवर कर चुके हैं, मैं दोबारा से रिपीट कर देता हूं। section 225 क्या कहता है कि कोई भी ट्रायल जो कंडक्ट किया जाएगा सेशन कोर्ट के समक्ष, वो कंडक्ट किया जाएगा किसके द्वारा? पब्लिक प्रोसिक्यूटर के द्वारा। यानी कि पब्लिक प्रोसिक्यूटर यहाँ पर प्रोसिक्यूशन बनेंगे और वो यहाँ पर केस को स्टार्ट करेंगे। अब बात करते हैं हमारे आज के इंपॉर्टेंट सेक्शन के बारे में, section 226। 226 की क्या वर्डिंग है? Open case for the prosecution. इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब यह होता है कि जब भी ट्रायल कोर्ट के समक्ष यानी मजिस्ट्रेट के समक्ष कोई भी केस चल रहा है, अब उसे कहाँ पर भेजना है? प्रोसिक्यूशन, वो सेशन कोर्ट के समक्ष उसका ट्रायल चलाया जाना है। तो सेशन कोर्ट के समक्ष जब हम भेजेंगे तो वहाँ पर जो प्रोसिक्यूशन होगा वो पूरे केस के बारे में अच्छे से बताएगा कि हमारे पास ये ये एविडेंस है, मैं ये ये आ, जो एविडेंस है ये शो कर रहे हैं जो कि एक्यूज को गिल्टी प्रूफ करने के लिए सक्षम है। इसलिए यहाँ पर मेंशन भी किया गया है कि section 209 के जो प्रोविज़न है उसका कमिटमेंट यहाँ पर किया जाएगा। कमिटमेंट का यहाँ पर मतलब है यानी कि उस सेक्शन को भी यहाँ पर हमें पढ़ना होगा। section 209 क्या कहता है? यही कहता है कि जब कोई भी case court of section court of session के समक्ष जो है एक्सक्लूसिवली ट्रायबल होता है, यानी कि अभी यहाँ पर मजिस्ट्रेट साहब के समक्ष चल रहा है, अब इस केस को कहाँ पर भेजना है? हमें सेशन कोर्ट के समक्ष भेजना है। तो सेशन कोर्ट के समक्ष जब जाएगा, सेशन कोर्ट के समक्ष जाते ही हमारी ये सेक्शन जो है section 226 226 जो है अप्लाई हो जाएगी। ये क्या कह रहा है कि ओपन केस होगा, यहाँ पर जो प्रोसिक्यूशन है, प्रोसिक्यूशन बताएगा जो भी चार्ज लगा है एक्यूज के ऊपर, क्या-क्या चार्ज लगा है, क्या-क्या उसके पास जो है एविडेंस है उसके बारे में बताएगा। वो यह कहेगा, क-, जो सेशन कोर्ट के जजेस होंगे उनको यह कहेगा कि जो मेरे पास एविडेंस है ये प्रूव कर देंगे कि एक्यूज जो है गिल्टी है। ये इतना सा है लेकिन इम्पोर्टेंट है, हमें स्टेप बाय स्टेप समझना होगा। पहली सेक्शन क्या कह रही है, 225 की ट्रायल चलाया जाएगा किसके द्वारा, पब्लिक प्रोसिक्यूटर के द्वारा। दूसरा क्या कह रहा है कि ओपन केस होगा। ओपन केस का यहाँ पर क्या मतलब है, सबसे पहले हमें समझना होगा टू टू, टू जीरो नाइन के बारे में, जो कहता है जब कोई भी केस कोर्ट ऑफ सेशन के समक्ष केवल चलाया जाता है तो ऐसे में प्रोसिक्यूशन, जो प्रोसिक्यूटर होगा वो क्या करेगा, यहाँ पर बताएगा। कौन बताएगा, क्योंकि यहाँ पर पब्लिक प्रोसिक्यूटर जो है प्रोसिक्यूशन की तरफ से होते हैं, ये बताएंगे, स्टेट करेंगे जो कोर्ट ऑफ सेशन के समक्ष जो भी जजेस हैं उनको ये बताएंगे कि ये ये हमारे पास एविडेंस है और ये प्रूफ कर देंगे गिल्ट को। अब हम बात करते हैं हमारे आज के इम्पोर्टेंट एमसीक्यू के बारे में। अगर आपको किसी भी एमसीक्यू के बारे में पहले से ही जवाब पता है तो आप video को पोस्ट करके हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। बात करते हैं सबसे पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में कि CRPC के सेक्शन पाँच सौ, अ, फिफ्टी थ्री ए यानी कि तिरपन ए के अनुसार इन सभी ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्या फिफ्टी थ्री ए बात करता है पुलिस की रिक्वेस्ट पर मेडिकल एग्जामिनेशन किसकी, एक्यूज की, या रेप के विक्टिम की मेडिकल एग्जामिनेशन, या फिर हम कहें कि एक्यूज की रिक्वेस्ट पर जब मेडिकल एग्जामिनेशन होता है एक्यूज का, या फिर रेप के एक्यूज्ड का जब मेडिकल एग्जामिनेशन होता है। तो जो सेक्शन 53 ए है वो बात करता है medical examination of a rape victim के बारे में। अब हम बात करते हैं हमारे अगले इंपॉर्टेंट एमसीक्यू के बारे में। क्या कह रहा है, ये कुछ सेक्शंस थी जो इंसर्ट की गई थी हमारे CRPC के अंदर, section 41A, 41B, 41C and 41D। अब हमें यहाँ पर ये देखना है कि यह जो सेक्शन CRPC में इंसर्ट की गई थी ये किस ईयर में इंसर्ट की गई थी। तो इन्हें इंसर्ट किया गया था 2009 में। अब हम बात करते हैं हमारे अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। ये स्टेटमेंट आपको CRPC में देखने को मिलेगी, इससे आपको पता लगाना है कि ये जो ऑफेंस यहाँ पर घटित हो रहा है क्या ये किस प्रवृत्ति का है, या कॉग्निजेबल है, नॉन कॉग्निजेबल है, बोथ है, या इसमें से कोई भी नहीं है। स्टेटमेंट को पढ़ते हैं, क्या कह रही है स्टेटमेंट कि when any person who is in the pursuance of pursuance of the police officer has commit और has been accused of committing, यानी कि कोई भी व्यक्ति जो पुलिस ऑफिसर के प्रेजेंस में है वो कोई अपराध कमिट कर देता है। अब वो कौन सा अपराध कमिट करता है? वो अपराध यह कमिट करता है कि वो मना करता है ऐसे ऑफिसर के डिमांड करने पर कि वो अपना नाम बताए, अपने रेजिडेंस के बारे में बताए। उसे पता है कि जो नाम और जो रेजिडेंस बताया जा रहा है उस व्यक्ति के द्वारा वो गलत है, तो ऐसे में ही may be arrest by such officer, यानी कि ऐसे पुलिस ऑफिसर के द्वारा उसे जो है अरेस्ट किया जा सकता है ऐसे नाम को ना बताने में, यानी कि उस नाम का पता लगाने के पर्पस के लिए। तो ऐसे में अगर इस तरीके का ऑफेंस किसी भी पर्सन के द्वारा किया जा रहा है, पुलिस ऑफिसर जब उससे नाम और रेजिडेंस पूछ रहे हैं या नाम और रेजिडेंस वो गलत बता रहा है, तो ऐसे में उसे अरेस्ट किया जा सकता है। किस पर्पस के लिए? उसके नाम को और रेजिडेंस को पता लगाने के पर्पस के लिए। तो ये जो ऑफेंस है ये कॉग्निजेबल ऑफेंस नहीं है, नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस है। अब हम बात करते हैं हमारे अगले इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के बारे में, क्या कह रहा है इसको भी हम समझ लेते हैं। काफ़ी इम्पोर्टेंट है, आई होप आपको भी इसका जवाब पता होगा कि पर्सन की ऑब्लिगेशन है जो अरेस्ट बना रहा है, यानी कि पुलिस ऑफिसर जब भी अरेस्ट करता है किसी भी व्यक्ति को तो उसकी यहाँ पर क्या होती है, ड्यूटी है, ऑब्लिगेशन, एक तरीके से कर्तव्य की बात कर रहा है कि वो इन्फॉर्म करे उस पर्सन के एक्यूज के बारे में, उसके नॉमिनेटेड पर्सन जो भी उसके जो रिश्तेदार हैं उसके बारे में आ, उनको यह इंफॉर्मेशन दे। तो CRPC के किस सेक्शन में यह बात कही गई है? तो यह बात की गई है 50 ए CRPC के अंदर। तो आज हमने इस video में इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के साथ अपना एक इम्पोर्टेंट सेक्शन भी कवर किया। तो फिर मिलेंगे एक न्यू लेक्चर में, तब तक के लिए जुड़े रहिए Amit Kumar knowledge bhai ji के साथ।